Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई अच्छी चल रही होगी। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम लोग mineral data को कवर करने वाले हैं। तो इस वीडियो में, ठीक है, हम इंडिया और वर्ल्ड और उसके साथ ही यूपी के पर्सपेक्टिव में जो भी मिनरल का डेटा है उसको देखेंगे, ठीक है। और ये वीडियो ना सिर्फ R O A R O U P P C S के लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। तो वीडियो को पूरा देखिएगा और फैक्ट्स को लिख भी लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि आप जितना ज़्यादा इसको देखेंगे, प्रैक्टिस करेंगे, उतना ज़्यादा ही आपको चांसेस है याद रहे, ठीक है। तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं।
तो चलिए फ्रेंड्स, अब इस वीडियो में हम मिनरल देखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले यूपी में, फिर इंडिया में और फिर वर्ल्ड में। तो ये तीनों लेवल पर हम मिनरल्स का डेटा इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं यूपी से। तो देखिए, यहाँ पर सबसे पहले कुछ फैक्ट्स हैं, जैसे कि यूपी में जो खनिज विकास निगम की स्थापना हुई थी वो कब हुई थी, तो 1974 में। बस उतना ही फैक्ट्स याद रखना है जितना कि इम्पोर्टेंट है, जहाँ से बन सकता है क्वेश्चन। और 1998 में प्रथम खनिज नीति आई थी उत्तर प्रदेश की, जिसमें खनिज को उद्योग का दर्जा दिया गया था। और अभी रिसेंटली 2017 में नई खनिज नीति आई है, ठीक है। और इसमें क्या कहा गया है कि जो राजस्व प्राप्ति है उसमें जो खनिज का पोर्शन है, ठीक है, जो खनिज से राजस्व प्राप्त होता है उसको कुछ 1.8 है इस टाइम, बढ़ा करके 3% तक ले जाना है। तो बस इतना याद रखिएगा। बाकी यहाँ पर देखिए, उत्तर प्रदेश अगर देखा जाए तो खनिज के आ, मामले में थोड़ा सा पीछे है। और अगर दक्षिण भारत के राज्यों को देखा जाए और उड़ीसा, झारखंड, छत्तीसगढ़, इनके कंपैरिजन में अगर देखा जाए तो उत्तर प्रदेश में उतने ज़्यादा खनिज नहीं पाए जाते हैं। इसका कारण क्या है? क्योंकि जो उत्तर प्रदेश है इसमें मोस्टली जो एरिया है ये जलोढ़ निक्षेप पाया जाता है, या तो तराई है या फिर जलोढ़ निक्षेप है। बहुत कम ही क्षेत्र है दक्षिण का, एकदम पठारी क्षेत्र जो है वहाँ पर खनिज पाए जाते हैं, ठीक है। तो इसमें ज़्यादा याद करने की ज़रूरत नहीं है, ना ज़्यादा कंफ्यूजन होगी, क्योंकि बस कुछ ही गिने चुने ऐसे डिस्ट्रिक्ट है जहाँ पर खनिज पाए जाते हैं। तो यहाँ पर देख लीजिए, ये जालौन हो गया, झांसी, ललितपुर और महोबा, ठीक है। और यहाँ पर हमीरपुर है, ये चित्रकूट है और ये बांदा है, ठीक है, ये प्रयागराज है, ये सोनभद्र है, ये मतलब वाराणसी हो गया, यहाँ पर, यहाँ पर मिर्ज़ापुर है। ये एक मैंने मैप के थ्रू आपको दिखाया है, यहाँ पर ही खनिज पाए जाते हैं, ठीक है।
अब देख लेते हैं कौन-कौन से खनिज पाए जाते हैं। सबसे पहले चूना पत्थर, लाइम स्टोन जिसको बोलते हैं, ये कहाँ पाया जाता है? मिर्ज़ापुर में। ये क्षेत्र का नाम दे देता है कि गुरमा, कनाच और बापूहारी ये किस लिए प्रसिद्ध है? तो चूना पत्थर के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। और ये भी याद रखिएगा, ये जो चूना पत्थर है इसका प्रयोग सबसे ज़्यादा किस उद्योग में किया जाता है? सीमेंट उद्योग में किया जाता है। साथ ही सोनभद्र का एक क्षेत्र है, जैसे बिल्ली हो गया, कजराहट हो गया, यहाँ भी चूना पत्थर पाया जाता है। तो आप ये याद रखिएगा, मिर्ज़ापुर और सोनभद्र यहाँ पर पाए जाते हैं। नेक्स्ट है कोयला, कोल सिंगरौली सोनभद्र में ये पाया जाता है। यूपी के बॉक्साइट ये बांदा में पाया जाता है, ललितपुर और चित्रकूट, ये तीन आप याद रखिएगा, चित्रकूट भी। और ये बॉक्साइट एल्यूमिनियम का क्या है? ओर है, अयस्क है। डोलोमाइट ये बारी सोनभद्र में पाया जाता है। ये जिनके जिनके क्षेत्र लिखे हैं वो याद रखिएगा, बारी सोनभद्र डोलोमाइट। और कांच बालू या ग्लास सैंड, ठीक है, इसको सिलिका सैंड भी बोलते हैं, ये प्रयागराज, बांदा, अलीगढ़, चित्रकूट। सेलखड़ी ये हमीरपुर झांसी में पाई जाती है। रॉक फॉस्फेट ये ललितपुर। फायर क्ले हो गया, बासी, मकरी और खो, ये एक मिर्ज़ापुर का क्षेत्र है, यहाँ पाई जाती है और सोनभद्र में। और हीरा बांदा मिर्ज़ापुर में पाया जाता है। सोना सोनभद्र ललितपुर में पाया जाता है। तांबा ललितपुर और सोनराई क्षेत्र में पाया जाता है। यूरेनियम ललितपुर में पाया जाता है। और संगमरमर ये सोनभद्र, मिर्ज़ापुर और इसी तरह से जिप्सन झांसी हमीरपुर में पाया जाता है। तो झांसी हमीरपुर में क्या-क्या पाया जाता है? जिप्सम और सेलखड़ी। तो दो को आप इस तरह से याद कर लीजिएगा। संगमरमर सोनभद्र मिर्ज़ापुर में पाया जाता है, ठीक। सैंडस्टोन मिर्ज़ापुर में, एंडोलसाइट सोनभद्र और मिर्ज़ापुर, डायस्पोर हमीरपुर, झांसी, महोबा, ललितपुर। ग्रेनाइट कई डिस्ट्रिक्ट में पाया जाता है, बांदा, झांसी, हमीरपुर, ललितपुर। जो एक एक दो दो डिस्ट्रिक्ट है एटलीस्ट आप उनको ज़रूर याद कर लीजिएगा। जैसा कि लौह अयस्क हो गया ललितपुर, और कैल्साइट हो गया मिर्ज़ापुर, और चाइना क्ले हो गया सोनभद्र, बांदा, दो डिस्ट्रिक्ट है। फेल्सपार झांसी, गेरू बांदा, गेरू याद रखिएगा बांदा में पाया जाता है। तो फ्रेंड्स ये थे यूपी में पाए जाने वाले खनिज, ठीक है। और आप इनको एक से दो बार देखिएगा, ये याद हो जाएंगे, ठीक है। नहीं याद होंगे तो ध्यान में तो रहेंगे ही। चलिए फ्रेंड्स अब देख लेते हैं mineral data इंडिया के पर्सपेक्टिव में। तो इंडिया में कुछ यहाँ पर मैंने थोड़ा सा एक फैक्ट लिखा हुआ है, उसको भी देख लेते हैं। जैसे कि कुछ चट्टानें हैं, ठीक है, उनके बनने के क्रम में, जैसे सबसे पहले उसके बाद उसके बाद, तो ऐसे कुछ चट्टानें हैं, अगर आपने नहीं पढ़ा है तो पढ़ लीजिएगा शैल वाला चैप्टर ज्योग्राफी में। तो यहाँ पर उनके नाम लिखे हुए हैं मैंने, जैसे कि धारवाड़ की जो चट्टानें हैं इसमें सबसे ज़्यादा धात्विक खनिज पाए जाते हैं, जैसे कि लौह अयस्क हो गया, तांबा हो गया, वो सब आपको धारवाड़ तंत्र की जो शैलें हैं उनमें मिलेगा।
और इसी तरह से विंध्य करके शैलें हैं जो उसमें चूना पत्थर पाया जाता है। और गोंडवाना करके जो शैल क्रम है इसमें सबसे ज़्यादा कोयला पाया जाता है। और इंडिया में जो कोयला है वो गोंडवाना ही शैल क्रम का है मैक्सिमम, ठीक है। और आग्नेय चट्टानें जो होती हैं ये अभ्रक के लिए होती हैं, अभ्रक यहाँ से निकाला जाता है। और कायांतरित चट्टानों से संगमरमर निकलता है। तो ये अधात्विक खनिज भी हैं, ये भी याद रखिएगा। जो अभ्रक है और संगमरमर है ये नॉन मेटल, ठीक है, मिनरल है। बाकी ये मेटलिक हो गए, बाकी ये लौह अयस्क, तांबा, ये सब धात्विक खनिज है। अब यहाँ पर देख लेते हैं कि कौन से खनिज में कौन से राज्य प्रोडक्शन और रिजर्व में नंबर वन टू है। देखिए इसमें कंफ्यूज नहीं होइएगा, एक होता है प्रोडक्शन, एक होता है रिजर्व, ठीक है। प्रोडक्शन और रिजर्व दो तरह से क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं कि जो तांबा है इसके भंडारण में कौन सा राज्य प्रथम स्थान पर है, या फिर इस तरह से क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि जो कॉपर है, तांबा है, इसके प्रोडक्शन में नंबर वन टू राज्य कौन से हैं। तो दोनों ही तरह के क्वेश्चन आते हैं, इसलिए दोनों ही यहाँ पर लिखे हुए हैं। तो शांति से बस आप देखिएगा और दो चार बार इसको पढ़िएगा, याद हो जाएगा। देखिए तांबे के प्रोडक्शन में एमपी नंबर वन है और राजस्थान नंबर टू पर है, लेकिन रिजर्व में राजस्थान नंबर वन है, फिर झारखंड, फिर एमपी है। तो एटलीस्ट आप दो दो याद रख लीजिए कि तांबा सबसे ज़्यादा उत्पादन कहाँ किया जाता है, एमपी में, और राजस्थान नंबर टू, और रिजर्व राजस्थान, झारखंड, इसी तरह से सारे हैं। अब यहाँ पर कोयले का देख लीजिए, कोल का प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा छत्तीसगढ़ करता है, ओडिशा करता है, एमपी करता है, झारखंड करता है। एटलीस्ट आप इसके आप ये चारों याद रखिएगा, ठीक है। क्रम लगाने के लिए आता है। रिजर्व में झारखंड नंबर वन पे है, ओडिशा, छत्तीसगढ़ और वेस्ट बंगाल। देखिए बॉक्साइट प्रोडक्शन में ओडिशा, झारखंड नंबर वन पे है और रिजर्व में भी ओडिशा नंबर वन है और यहाँ पर छत्तीसगढ़ नंबर टू पर आ जाता है। जैसे कि ये इंपॉर्टेंट है, लौह अयस्क आयरन ओर का पूछ लेता है क्वेश्चन ज़्यादातर, तो इसमें ओडिशा नंबर वन है और छत्तीसगढ़ नंबर टू है और कर्नाटक, फिर झारखंड, और रिजर्व में कर्नाटक नंबर वन है, ओडिशा नंबर टू है और फिर झारखंड है। तो एटलीस्ट आप कोयले और लौह अयस्क के चार चार या तीन तीन राज्य याद कर लीजिएगा। और ये भी लौह अयस्क में भी दो तरह का, तीन चार तरह का होता है, जैसे कि एक ये हेमेटाइट हो गया, मैग्नेटाइट हो गया, लिमोनाइट हो गया और सिडेराइट हो गया, ठीक है। तो इस तरह के कुछ अयस्क हैं। तो सबसे ज़्यादा अच्छा कौन सा होता है अगर कहा जाए तो मैग्नेटाइट होता है सबसे अच्छा लोहा, क्योंकि इसमें लोहे की मात्रा ज़्यादा होती है और ये सबसे ज़्यादा कर्नाटक में पाया जाता है। और हेमेटाइट सबसे ज़्यादा उड़ीसा में पाया जाता है। तो यहाँ पर मैंने ये दो लिख लिया है कि अगर क्वेश्चन इस तरह से बनता है तो ये भी हो जाए, लेकिन ओवरऑल अगर देखा जाए तो रिजर्व में कर्नाटक नंबर वन पे है और प्रोडक्शन में उड़ीसा नंबर वन है।
अब लेड का देख लेते हैं, राजस्थान प्रोडक्शन करता है सबसे ज़्यादा, रिजर्व भी राजस्थान में सबसे ज़्यादा है। अब लिग्नाइट का देख लेते हैं तो तमिलनाडु, फिर गुजरात, फिर राजस्थान, यानी कि लिग्नाइट सबसे ज़्यादा तमिलनाडु में होता है और रिजर्व भी इसका तमिलनाडु में सबसे ज़्यादा है। तो एक एक याद रखिएगा। यूरेनियम प्रोडक्शन और रिजर्व दोनों ही मामले में आंध्र प्रदेश, ठीक है, आंध्र प्रदेश है, तो एक यूरेनियम का है तो आप इसको याद रखिएगा। ग्रेनाइट में कर्नाटक प्रोडक्शन में नंबर वन है और फिर राजस्थान है, लेकिन रिजर्व में राजस्थान नंबर वन है। ये डेटा आप अपने पास भी लिख लीजिएगा और कई बार आप देखेंगे तभी इसको कर पाएंगे, ठीक है। और यहाँ पर देखिए मैग्नीज़, मैग्नीज़ के प्रोडक्शन में एमपी नंबर वन है, महाराष्ट्र नंबर टू है और रिजर्व में ओडिशा, कर्नाटक आ जाते हैं। माइका प्रोडक्शन में आंध्र प्रदेश और रिजर्व में भी आंध्र प्रदेश, राजस्थान, राजस्थान। तो ये दोनों सेम ही है तो ये याद रहेगा और ये इम्पॉर्टेंट भी है। मैंने सिर्फ वही लिखे हैं जो मैक्सिमम जहाँ से क्वेश्चन बन सकते हैं। अब प्राकृतिक गैस यानी कि जो नेचुरल गैस है, इसका प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा कहाँ होता है? ऑफशोर करके क्षेत्र है, अपतटीय क्षेत्र जो है वहाँ पर इसका प्रोडक्शन और रिजर्व दोनों ही पाया जाता है। ऑफशोर में आप देख सकते हैं बॉम्बे हाई, अगर सबसे ज़्यादा इंडिया में कहीं नेचुरल गैस का निकाला जाता है तो वो ऑफशोर क्षेत्र से निकाला जाता है, बॉम्बे हाई से निकाला जाता है। और इसके बाद असम आता है, फिर राजस्थान आता है और इसमें भी भंडारण में भी असम, फिर उसके बाद आंध्र प्रदेश आता है। और अगर क्रूड ऑयल देखें कच्चे तेल में तो ये भी ऑफशोर क्षेत्र से ही निकाला जाता है, जैसे कि बॉम्बे हाई, आलिया बेट, ठीक है, ये कुछ क्षेत्र हैं जो कि उस साइड पाए जाते हैं। और राजस्थान लेकिन नंबर टू पर है कच्चे तेल के प्रोडक्शन में, और यहाँ पर भंडारण में भी ऑफशोर और असम, और इसमें प्राकृतिक गैस और कच्चे तेल दोनों के ही भंडारण में ऑफशोर और असम होंगे। और लेकिन प्रोडक्शन अलग-अलग हो गया, क्योंकि नंबर वन तो ऑफशोर ही है, लेकिन यहाँ पर प्रोडक्शन कच्चे तेल का राजस्थान ज़्यादा कर रहा है और अगर प्राकृतिक गैस का देखें तो असम ज़्यादा कर रहा है। अब यहाँ पर डायमंड देख लेते हैं तो सबसे ज़्यादा एमपी पन्ना में होता है और रिजर्व भी इसका एमपी, फिर चाहे तो आप आंध्र प्रदेश याद रख सकते हैं। और अगर गोल्ड के देखें तो प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा कर्नाटक करता है और रिजर्व भी सबसे ज़्यादा कर्नाटक में ही है गोल्ड का। सिल्वर का देखें तो राजस्थान नंबर वन है प्रोडक्शन और रिजर्व दोनों में। और अगर स्टील का देखें तो इसका प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा उड़ीसा में होता है, फिर झारखंड में होता है, छत्तीसगढ़ में होता है। तो ये भी आप याद रखिएगा। तो फ्रेंड्स बस इतना ही है इंडिया में। आप इतने जो भी मिनरल हैं इनको अच्छे से तैयार कर लीजिएगा, बार-बार देखिएगा। अब चलते हैं वर्ल्ड की डेटा पर। देखिए वर्ल्ड mineral data जो है इसमें कई कंट्री देखिए, जैसे ऑस्ट्रेलिया हो गया, ऑस्ट्रेलिया का जो क्षेत्रफल है ना बहुत ज़्यादा है और यहाँ पर खनन भी बहुत ज़्यादा किया जाता है। यहाँ की अर्थव्यवस्था का मुख्य जो अगर बोले, अ, स्रोत माइनिंग है। तो देखिए बॉक्साइट के प्रोडक्शन में भी ऑस्ट्रेलिया नंबर वन है, लेकिन रिजर्व में गिनी नंबर वन है। और अगर कॉपर देखें तो चिली में सबसे ज़्यादा होता है, फिर पेरू में प्रोडक्शन होता है, चाइना में होता है, सेवेंथ नंबर पर इंडिया आता है कॉपर प्रोडक्शन में। लेकिन, अ, यहाँ पर देखिए ता-, रिजर्व में भी चिली नंबर वन है और फिर ऑस्ट्रेलिया और पेरू। अगर कच्चे तेल में देखें तो इसका जो प्रोडक्शन है वो यूएसए सबसे ज़्यादा करता है, लेकिन जो भंडारण है ये वेनेजुएला में सबसे ज़्यादा है। उसके बाद तो खाड़ी देश है सऊदी अरब, ठीक है, दोनों ही रिज़र्व और प्रोडक्शन दोनों में ही नंबर टू पर कच्चे तेल के क्रूड ऑयल में सऊदी अरब आता है, फिर थ-, थर्ड पर रशिया, कनाडा, ये तीन एटलीस्ट आप याद रखिएगा। और यहाँ पर देख लीजिए नेचुरल गैस के प्रोडक्शन में यूएसए नंबर वन है। अब देखिए क्रूड ऑयल और नेचुरल गैस दोनों के ही प्रोडक्शन में यूएसए नंबर वन है। जैसे अपने इंडिया में ऑफशोर क्षेत्र है। और अगर नंबर टू पर देखें तो यहाँ पर रशिया है और फिर ईरान है। और अगर प्राकृतिक गैस के रिजर्व में देखें तो रशिया नंबर वन है, फिर ईरान, फिर कतर। कोल में देखें तो चाइना नंबर वन है प्रोडक्शन में, फिर इंडिया आता है, फिर अमेरिका आता है। और अगर रिज़र्व में देखें तो यूएसए में कोल का रिज़र्व ज़्यादा है, फिर रशिया में, फिर ऑस्ट्रेलिया में, फिफ्थ नंबर पर कोल के रिज़र्व में इंडिया आता है। अब देख लेते हैं आयरन ओर का प्रोडक्शन में ऑस्ट्रेलिया नंबर वन है। जैसे कि अभी हमने देखा बॉक्साइट में भी था ऑस्ट्रेलिया नंबर वन, इस वजह से आयरन ओर में भी नंबर वन है, फिर चाइना, फिर ब्राज़ील, फिर फोर्थ नंबर पर इंडिया आता है। और अगर देखा जाए तो आयरन ओर के प्रोडक्शन और रिजर्व दोनों में ही ऑस्ट्रेलिया है, फिर यहाँ पर ब्राज़ील, रशिया, फिफ्थ नंबर पर इंडिया। देखिए चाइना गोल्ड का प्रोडक्शन करता है सबसे ज़्यादा, और फिर ऑस्ट्रेलिया करता है, फिर रशिया करता है, और रिजर्व में भी ऑस्ट्रेलिया नंबर वन है। फिर इसमें देखिए, अब देखिए फ्रेंड सिल्वर के प्रोडक्शन में मैक्सिको नंबर वन है और चीन नंबर सेकंड पर आता है, पेरू, और रिजर्व में पेरू, ऑस्ट्रेलिया और पोलैंड। लेकिन आप ये ज़रूर याद रखिएगा प्रोडक्शन और रिजर्व वाला प्रोडक्शन अलग है, मैक्सिको है नंबर वन पर और रिजर्व में पेरू नंबर वन पर है, तो क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िएगा। फिर यहाँ पर देखिए यूरेनियम में कजाकिस्तान प्रोडक्शन में नंबर वन है, ना-, नामीबिया, फिर उसके बाद कनाडा। फिर यहाँ पर देखिए रिजर्व में ऑस्ट्रेलिया, कजाकिस्तान और फिर कनाडा। यूरेनियम इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। टिन से भी क्वेश्चन पूछा गया है, प्रोडक्शन में चीन हो गया, इंडोनेशिया हो गया और रिजर्व में भी चीन। तो टिन का प्रोडक्शन और रिजर्व दोनों ही चीन करता है। और डायमंड में प्रोडक्शन में रशिया हो गया और बोत्सवाना, कनाडा, और अगर रिजर्व देखें तो सबसे ज़्यादा रशिया में ही है डायमंड का, फिर बोत्सवाना, यहाँ पर बस चेंज हो जा रहा है कांगो। तो आप रशिया, बोत्सवाना, रशिया, बोत्सवाना याद रखिएगा डायमंड में।
एल्यूमिनियम के प्रोडक्शन में चीन नंबर वन है, फिर रशिया, फिर भारत। तो चाइना, रशिया, इंडिया, ये एल्यूमिनियम के प्रोडक्शन में है, याद रखिएगा। तो टिन और एल्यूमिनियम दोनों में चाइना हो गया। अब यहाँ पर मैग्नीज़ का देख लेते हैं। मैग्नीज़ का प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा दक्षिण अफ्रीका करता है, फिर गैबॉन, यहाँ पर फिर देखिए ऑस्ट्रेलिया, और फिर रिजर्व सबसे ज़्यादा दक्षिण अफ्रीका। तो manganese South Africa, manganese South Africa, ये याद रखिएगा। स्टील का प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा कहाँ होता है? चाइना, फिर इंडिया, फिर जापान। तो स्टील में इंडिया नंबर टू है, ये याद रखिएगा। और एल्यूमिनियम में इंडिया नंबर थ्री है। तो चाइना देख लीजिए, इसी पेज में देख लीजिए आप, चाइना कहाँ कहाँ आपको दिख गया। टिन में दिख गया नंबर वन, एल्यूमिनियम में दिख गया नंबर वन, और स्टील में दिख गया नंबर वन, और गोल्ड के प्रोडक्शन में दिख गया नंबर वन। तो देखिए चार में चाइना नंबर वन है प्रोडक्शन में, जैसे कि गोल्ड, टिन और एल्यूमिनियम, स्टील, इस तरह से याद रखिएगा, कनेक्ट करते हुए याद रहेगा। देखिए जिंक से भी क्वेश्चन पूछ लेते हैं। तो जिंक के प्रोडक्शन में चाइना फिर नंबर वन पर आ गया। अभी हमने देखा वहाँ पर कौन कौन सा था, गोल्ड का प्रोडक्शन चाइना नंबर वन कर रहा है सबसे ज़्यादा, और एल्यूमिनियम का, टिन का, स्टील का, अब जिंक का भी कर रहा है ना। और रिजर्व लेकिन सबसे ज़्यादा ऑस्ट्रेलिया में है। तो कुछ कंट्री आपको दिखेंगे हर चीज़ में, तो इसको ध्यान रखिएगा। जिंक में पेरू नंबर टू है और रिजर्व में चीन नंबर। जिंक में अगर इंडिया में देखें तो राजस्थान ही प्रोडक्शन करता है, और इसका राजस्थान ही क्या करता है, मतलब राजस्थान में ही रिजर्व ज़्यादा है। जावर की खाने हैं राजस्थान में, जहाँ पर जस्ता यानी जिंक और चांदी ये सब पाया जाता है। देख लीजिए भारत में ना 95 कुल खनिज है, ठीक है, जिसमें से फोर जो है वो ईंधन है। ईंधन में कौन से आते हैं? कोयला, लिग्नाइट, कच्चा तेल और प्राकृतिक गैस। तो एटलीस्ट आप ये चार तो अच्छे से याद करिएगा, क्योंकि ये इनका बहुत ज़्यादा यूज़ भी होता है, ठीक है। अगर देखें एनर्जी में तो ये इम्पोर्टेंट भी होते हैं, इसलिए तो इनको याद रखिएगा। धातु खनिज में आप याद रख लीजिएगा, जैसे कि लौह अयस्क हो गया, ठीक है, एल्यूमिनियम हो गया, ये सारी चीज़ें आप कुछ याद रख लीजिएगा। चांदी, सोना, है ना, ये सब। और इसके बाद ये कुछ एक इंपॉर्टेंट फैक्ट था, कोल माइन सबसे ज़्यादा कहाँ है इंडिया में, तो झारखंड नंबर वन पर है, फिर वेस्ट बंगाल, फिर एमपी, ये फैक्ट। तो अब होता है mineral data समाप्त।
तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैंने जो भी मिनरल का इम्पोर्टेंट डेटा है, ठीक है, वो आपको प्रोवाइड किया है। आप बार बार वीडियो को देखिएगा, लिखिएगा, ठीक है, इन डेटा को, तभी आप क्वेश्चन सही कर पाएंगे। एक बार देख लेने से नहीं होगा, ठीक है, जब तक आप बार बार नहीं पढ़ेंगे। और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के सभी को ऑल द बेस्ट और बाय बाय।